Hello guys, welcome back to my new video. इसमें बात करने वाले हैं nifty 50 prediction for Monday. आज था हमारा फ्राइडे, इस वीक का लास्ट दिन था, लेकिन आज हमारा सितंबर मंथ का फर्स्ट डे था। एंड क्या शानदार मार्केट ने तेजी दिखाते हुए 180 पॉइंट ऊपर क्लोज किया है। अगर आप नोटिस करेंगे, इस चार्ट को थोड़ा छोटा करता हूं तो मार्केट ने कल जहां से गिरावट शुरू की थी, मार्केट ने एंड वहां कर दिया, यानी कि कल जो गिरावट थी आज मार्केट ने उसकी भरपाई कर दी है। एंड अच्छी बात है, हम वापस से 19,250 से बहुत ऊपर जा चुके हैं। एंड होपफुली ये महीना हमारे लिए बेहतर हो। हमने अपने लास्ट मंथ की जो वीकली एनालिसिस था उसमें बताया था कि हमारा ये मंथ ग्रीन रह सकता है, क्योंकि हम कंटिन्यूस पिछले चार पाँच महीने से नेगेटिव चल रहे हैं, तो यहाँ पर एक चांस है कि ये महीना हमारा अच्छा जाए। ठीक है, अभी तक मैं आपको बताता हुआ आ रहा था कि आप पुट में पुट में बनाओ पैसा, पुट में बनाओ, लेकिन आज मार्केट ने पुट में बनाने का उतना मौका नहीं दिया, कॉल में बनाने के अच्छे मौके दिए थे। बताऊंगा कहां पर कैसा दिया था मौका, आज कितना पैसा बनाया गया है, प्लस मंडे को क्या करना है, आगे की क्या स्ट्रेटेजी रह सकती है, मार्केट कौन से लेवल को मंडे को दिखा सकता है, सब कुछ मैं आपको दिखाऊंगा। और आज हमने बैंक निफ्टी में क्या ट्रेड दिए थे, बहुत ज़बरदस्त ट्रेड दिए थे, सौ सौ पॉइंट से ऊपर गए हैं, प्रूफ मैं अभी आपको दिखा देता हूं। तो सबसे पहले हम आ जाएंगे अपने टेलीग्राम के ऊपर। तो आप लोगों से एक रिक्वेस्ट रहेगा, ये हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, सबसे पहले आप उसको ज्वाइन कर लीजिए। पहले हम दिखाएंगे हमारे मेंबर्स के प्रॉफिट। फ्राइडे को ज़्यादा लोग ट्रेड नहीं करते हैं, ये बात आपको भी पता होगी, इसलिए आज के हमारे जो प्रॉफिट्स हैं वो थोड़े से कम हैं, प्रॉफिट के स्क्रीनशॉट कम है, प्रॉफिट तो अच्छे हैं, जिन्होंने किया है उन्होंने अच्छा किया है। कुछ लोग नए हैं वो छोटा छोटा प्रॉफिट निकाल रहे हैं, जो लोग बड़े ज़्यादा टाइम से कर रहे हैं वो बड़ा प्रॉफिट निकाल रहे हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। किसी ने बारह हज़ार, उन्नीस हज़ार, सोलह हज़ार, दस हज़ार इस तरह के भी प्रॉफिट बनाए हैं, तो वो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। पॉइंट ये है कि अगर आप ट्रेड ले रहे हो तो आपका पैसा बनेगा मोस्ट ऑफ the time. कभी कभी स्टॉप लॉस हिट होते हैं। आज का थ्री पी एम ट्रेड हमारा नहीं चला, वो भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। आप सबसे पहले दिखाऊंगा मैं आपको कि बैंक निफ्टी में हमने ट्रेड क्या दिया था। एक दिया था हमने नौ बज के तेईस मिनट पर forty three thousand nine sixty के नीचे हमको लेना था। अब बैंक निफ्टी कहाँ है हमारा वो भी देख लेते हैं। तो ये आ गया हमारा बैंक निफ्टी नौ बज के तेईस मिनट, यानी कि नौ बीस के बाद हमारा ट्रेड चालू हुआ था ये। अब कैसा रहा ट्रेड वो हम देख लेते हैं। Forty three thousand nine sixty के नीचे हमने इसमें ट्रेड दिया था। क्या वहां से रिवर्सल हुआ, क्या आपका स्टॉप लॉस लगता है या फिर आपको टारगेट मिल जाता। ठीक है, तो अगर आप क्लियर कट देखोगे तो ये जो लाइन है ये है forty three thousand nine sixty की, इसके नीचे हम निकले हैं, कोई स्टॉप लॉस नहीं, कुछ वापस रिजेक्शन नहीं, कैंडल सीधा नीचे की तरफ गया और आप लोगों को शानदार प्रॉफिट दिया है। 960 से कैंडल गया हमारा forty three thousand eight fifty eight sixty तक, ऑलमोस्ट हंड्रेड पॉइंट हमें मॉर्निंग में ही मैंने आप लोग को टेलीग्राम पर दिलवा दिए थे। ठीक है, मैं ये ट्रेड बता रहा हूँ जो मैंने टेलीग्राम पे दिए हैं, जो अपने ग्रुप में देता हूँ ये तो देता ही हूँ, साथ में इसके अलावा भी ट्रेड दिए जाते हैं, वो भी मैं बता दूंगा कि कहाँ कहाँ पर ट्रेड दिए गए थे। सेकंड ट्रेड हमने दी थी जब मार्केट था दो बजे forty four thousand four hundred के ऊपर हमको कॉल में जाना था। अब कहाँ पर है forty four thousand four hundred, दो बजे की ट्रेड है, दो बजे मैंने लेवल बताए थे, ये रहे दो बजे के लेवल।
अब यहाँ पर अगर हम इसको थोड़ा सा जूम इन करते हैं तो हमको समझ में आएगा कि दो बजे के बाद क्या हुआ है मार्केट के अंदर। तो दो बजे की कैंडल है ये, ठीक है, समझ गए, ओके। तो इसको थोड़ा सा कर लेते हैं स्क्रीनशॉट। 44,000 का लेवल हमारा ये रहा, ठीक है, हमने यहाँ पे निकाला, आपको पहला टारगेट दिया और ये टारगेट था 44,400 से लेके ऑलमोस्ट 60-70 पॉइंट का। और उसके बाद अगर किसी ने होल्ड किया था, क्योंकि मार्केट नीचे भी आया था, लोग निकल जाते हैं, अगर किसी ने होल्ड किया था तो क्या उसका स्टॉप लॉस लगा कहीं पर? नहीं, एटलीस्ट 20-30 पॉइंट का तो स्टॉप लॉस लेके चलो गई ना। और टारगेट क्या मिला आपको? 44,570 के आसपास। आपने बाइंग किया था 44,400, टारगेट 570, 160, 170 पॉइंट का गेन। ये आपको कोई नहीं कराता है, प्रूफ आपके सामने है कि पहले स्टॉप लॉस लगा या पहले टारगेट मिला, ठीक है। आपने इसमें कुछ भी बनाया होगा तो आपके लिए बहुत ही शानदार बात है। अब बात करेंगे अपने निफ्टी के बारे में कि निफ्टी में क्या हुआ, हमने कहाँ कहाँ ट्रेड दिया। ज़्यादा ट्रेड नहीं दिए because market किस तरीके का था वो मैं आपको समझा देता हूँ, तो आपको समझ में आएगा कि ज़्यादा ट्रेड आज क्यों नहीं बन पाए। हालांकि मार्केट वन डायरेक्शन निकला है नो डाउट, लेकिन मार्केट पहले था बहुत ज़्यादा रेंज पर। देखो मार्केट का सिनेरियो अगर अभी आप देखो तो आप, आपको लगेगा अरे यार मार्केट तो वन डायरेक्शन में गया है, लेकिन जब मार्केट चल रहा होता है ना तो ये चीज़ें प्रिडिक्ट करना बहुत ही मुश्किल होता है। मॉर्निंग में मैंने जो अपना पहला ट्रेड दिया था वो दिया था 19,300 के ऊपर, वहाँ से हमें ये वाला टारगेट मिला था, बहुत ही शानदार। लेकिन बहुत कम लोगों को कॉन्फिडेंस था कि मार्केट ऊपर जा सकता है। मुझे भी ऑब्वियस सी बात है कॉन्फिडेंस कम था, क्योंकि मुझे भी चाहिए था कि मार्केट ये लेवल को निकाले तो बड़ा ट्रेड बनेगा। लेकिन जो ट्रेड दिया वो पहला ये था। उसके बाद मार्केट आया नीचे सपोर्ट लेके वापस कॉल में गया, हमें वापस कॉल में कोई कॉन्फिडेंस नहीं था। Then market ने हमारा यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा टाइम वेस्ट किया है यहाँ पर। उसके बाद मार्केट ने एकदम से शूटअप दिखा दिया। मैं उम्मीद कर रहा था कि मार्केट यहाँ से नीचे की तरफ आएगा, लेकिन वैसा ना होते हुए मार्केट ऊपर चला गया। तो मेरे से ये एक अपॉर्चुनिटी मिस हुई जो मैंने अपने मेंबर्स को नहीं दी, लेकिन मैंने उसकी जगह दूसरी अपॉर्चुनिटी दी, ये वाली। जब दोबारा सेम सिनेरियो बना तो मैंने बताया था 90,400 के आसपास कोई भी बुलिश कैंडल बनती है तो हम जा सकते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हो ये बुलिश कैंडल बनी, उसके बाद अगेन बुलिश कैंडल बनी और फिर मार्केट हमारा अपसाइड चलता चला गया, 460 तक गया है। मैंने 430 पे बोल दिया था कि भाई आप चाहो तो एग्जिट कर लो, आप चाहो तो बने रहो, मर्जी आपकी है। फिर तो भाई वही बात होती है, जो होल्ड करेगा वो बड़ा पैसा कमाएगा। और ऐसा भी हो सकता है कि आप होल्ड कर रहे हो और यहाँ से नीचे भी आ जाए तो वो कुछ कमाता भी नहीं है, तो रिस्क रिवॉर्ड देख के ही करना पड़ता है। उसके बाद हमने ये वाला टारगेट मिला, बहुत ही शानदार टारगेट मिला मॉर्निंग में, ये मिला। एक और मिला था लेकिन उसमें ज़्यादा बड़ा टारगेट नहीं था, 7-8 पॉइंट ही ऊपर गया और वापस आ गया, तो उसमें से मैंने एग्जिट करा दिया था। उसके अलावा हमने थ्री पी एम आज का ट्रेड किया, वो हमारा कुछ काम खास चला नहीं, 5 पॉइंट ऊपर गया। हमने दिया था ट्रेड 445 के ऊपर एंड 450 के ऊपर, बट 445 से 450 गया, 450 से रिजेक्शन ले लिया और वहीं कहीं पे क्लोज कर दिया, तो वो रिजेक्शन वो आज चला नहीं। बट दस में से सात से आठ बार वो ट्रेड हमारा चलता है जब भी हम लेवल्स देते हैं। देखिए मार्केट वहीं कहीं रह गया, ठीक है। आज हम कॉल में ही प्लान कर रहे थे कि अगर निकल जाएगा फिफ्टी का लेवल ये वाला तो ये लेवल भी निकल जाता और हम यहाँ तक भी आ सकते थे, ठीक है, इसलिए कॉल में देना बनता था। अब बात करेंगे कि क्या हो सकता है। देखो मैंने आपको बता दिया कि हमारे मेंबर्स कितना पैसा बना रहे हैं और ये रोज़ाना डालता हूँ, ऐसा ऐसा नहीं है कि आज ही डाला है। हमने दिखा दिया कि हमने टेलीग्राम पर क्या ट्रेड दिए, प्रूफ भी आपके सामने है कि दिए कि नहीं दिए। उसके अलावा अब बात करेंगे अपने लेवल्स के बारे में, because market ने वापस से एक बाउंस बैक किया है, तो अब जो लेवल्स हैं वो हमारे ऊपर के लेवल्स होंगे, नीचे के लेवल हम थोड़ा सा कम देखेंगे देखेंगे because obvious सी बात है कि मार्केट हमारा नीचे भी आ सकता है, लेकिन अब ऊपर का अगर चला है मार्केट थोड़ा तो मंडे को भी एक्सपेक्टेशन यही है कि हम थोड़ा सा ऊपर जा सकते हैं। हालांकि ये जो रेंज है यानी कि नाइनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास यहाँ पर रेजिस्टेंस एरिया है, क्यों है वो मैं बता दूंगा आपको थोड़ी देर में। लेकिन अब बात करें तो 19,460 एक इंपॉर्टेंट लेवल है मॉर्निंग के लिए। अगर हम इसके ऊपर निकलते हैं then आपको ट्रेड प्लान करनी है। Then 19,500 से 520 ये एक इंपॉर्टेंट एरिया है, यानी कि 460 के ऊपर निकलेंगे तो आपका टारगेट होना चाहिए 500 से 520 का लेके चलना, ठीक है, तभी आप अच्छा पैसा बना पाओगे, क्योंकि मार्केट थोड़ा सा तो बेटर कंडीशन में है, एटलीस्ट आप बीस बीस पॉइंट में तो नहीं, थोड़ा तो लंबे टारगेट मिल सकते हैं। उसके बाद आपका जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस एरिया है वो 550 है, यानी कि 520 और उसके बाद 550, 550 के बाद हमारा सीधा 580-90 टारगेट बन जाता है, ठीक है। ये हो गया हमारा कॉल साइड में, यानी कि 460 निकालेंगे तो हम जाएंगे कहाँ पर, हम जाएंगे 500 से 520 और 520 से 550 और फिर 600, यानी कि 590 से 600, ये हमारे ऊपर के टारगेट होने चाहिए। अब करें बात डाउन साइड की, तो 90,420 के नीचे आपका टारगेट होना चाहिए 400 से लेके 380, because इस रेंज में हमारा मार्केट यहाँ पर काफ़ी देर होल्ड किया है तो फिर से कर सकता है इस 10 पॉइंट में। तो पहला टारगेट यहाँ, फिर आप रिस्क रिवॉर्ड के हिसाब से इसको कंटिन्यू कर सकते हो, और अगर हम गिरते हैं तो वापस से हम इस रेंज में आएंगे, ये बात ध्यान रखिए, यानी कि फोर हंड्रेड, फोर ट्वेंटी निकलेगा, 400 से 390 आएगा, ये निकलेगा तो फिर हम वापस से 350 तक आ सकते हैं डाउन साइड। फिलहाल के लिए यही लेवल है। एक और चीज़ जो मैं आपको बताना चाहूँगा उसके लिए मुझे एक मिनट दो, then मैं उसको बता पाऊँगा। तो भाई ये लगा दिया अपन ने फेवरेट रिट्रेसमेंट, और इसके अकॉर्डिंग क्या लेवल निकल के आ रहा है वो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा। अगर हम यहाँ से ऊपर निकलते हैं तो, तो अगर नोटिस करोगे ये हमारा लेवल निकल के आ रहा है। यहाँ पे हम पहले भी रिजेक्शन ले चुके हैं, यहाँ पर पहले भी हमको रिजेक्शन मिला है, तो ये दो लेवल यानी कि 500 से लेके 600 का लेवल ऐसा है कि मार्केट हमारा वापस घूम सकता है इन लेवल से। अगर हम इसके ऊपर निकल गए ना, इसके ऊपर निकल गए ना तो फिर हमारे लिए अच्छा हो जाएगा। Then हम बोलेंगे कि हमारा मार्केट वापस रिवर्सल ले लिया है, तब तक हम नहीं बोल सकते हैं। मार्केट का पैटर्न कुछ ऐसा चल रहा है, अगर आप नोटिस करोगे तो आपको समझ में आएगा। अब यहाँ से क्या हो सकता है, डब्लू पैटर्न 500 के ऊपर निकले और ये हम ऐसे वापस चले जाएं, या फिर ऐसे वापस चले जाएं या फिर ऐसे ही वापस चले जाएं, तो ये चीज़ हो सकती है। हो सकता है कि ये ट्रेंड रिवर्सल का साइन है, अभी नहीं, 500 निकलने दो और 600 के आसपास पहुंचने दो, then हम डिसाइड करेंगे, because यहाँ पर एक डब्लू पैटर्न आपको नज़र आ रहा है भैया, ठीक है। ये चीज़ हमारा एनालिसिस है आज का, बाकी हम कल करेंगे। कुछ स्टॉक्स भी आप लोगों के लिए लेके आऊँगा, कुछ स्टॉक्स हमारे बहुत ही शानदार परफॉर्म कर रहे हैं, उनके बारे में भी बात करेंगे। बट आप लोग को क्या करना है, अगर पैसा बनाना है सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि सारे अपडेट आपको मिलने चाहिए। Then subscribe, then Telegram को ज्वाइन, because यहाँ से आपका पैसा बनेगा एंड मेरे से भी आप कनेक्ट कर सकते हो। उसके अलावा वीडियो को लाइक करें एंड उसके अलावा कमेंट सेक्शन में कुछ भी क्वेश्चन है तो मेरे से पूछो, मैं उसका आंसर आपको कर दूंगा। So thank you so much, मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ, एक नए एनालिसिस के साथ।